हेलो एवरीवन, मैं मयंक शर्मा स्वागत करता हूं आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल Palinoia IAS में। दोस्तों, जितना मुश्किल इस चैनल का नाम आप लोगों को लग रहा है, उससे भी आसान इस शब्द का मतलब है। जी हाँ, पालिनोइया का मतलब किसी भी कार्य को तब तक करते रहना जब तक आपको उसमें प्रवीणता प्राप्त ना हो जाए। प्रवीणता दोस्तों, और इंग्लिश में बात करें तो to repeat things until you attain perfection. तो प्रवीणता और परफेक्शन ही हमारे चैनल का मूल सिद्धांत है। तो इसी परफेक्शन को की प्राप्ति के लिए हम और आप इस इनिशिएटिव को साथ में आगे बढ़ाएंगे, ऐसी मैं आशा करता हूं। तो दोस्तों, इस चैनल पर हमारे काम करने का तरीका सिर्फ और सिर्फ आप लोगों के फीडबैक पर निर्भर करेगा। तो मैं चाहूँगा कि आप एक एक्टिव कैंडिडेट और एक्टिव एस्पिरेंट बनकर इस चैनल के माध्यम से हमसे जुड़े रहें। दोस्तों, पालिनोइया की स्कीम क्या होगी, इस पर हम अब चर्चा करेंगे कि कैसे Palinoia IAS आपको गाइड करेगा। दोस्तों, हमारी तैयारी मूलतः चार्ट बेस्ड होगी। चार्ट बेस्ड का मतलब मैं आपको अभी आगे समझाऊंगा। कैसे हम अपनी प्रिपरेशन आसान और flexible बनाएंगे, इसके बारे में भी हम चर्चा करेंगे। तो इसके लिए दोस्तों, हम UPSC और MPPSC के फॉर्मेट पर ज़्यादा ध्यान देंगे। सिर्फ हमारी प्रिपरेशन का जो सोर्स रहेगा, जो मेन सोर्स रहेगा, वो सबसे पहले सिलेबस को समझना और दूसरा प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर्स को अच्छी तरह परखते हुए एक नियमित दिशा में अपनी तैयारी करना हमारा लक्ष्य होगा। देखिए, UPSC और MPPSC में सिर्फ एक बड़ा अंतर जो मुझे बेहद महत्वपूर्ण लगता है और जो UPSC के UPSC को बाकी तमाम सर्विसेज से श्रेष्ठ बनाता है, वह यह है कि जो सवाल UPSC के प्रीलिम्स में पूछे जाते हैं, जो उनका स्तर है, जो उनका लेवल है, वही सवाल MPPSC के मुख्य मुख्य परीक्षा यानी मेंस में के प्रश्न पत्र में हमको मिलते हैं। देखिए, ये मैं कोई अजम्पशन के तौर पे नहीं बोल रहा हूँ, इसका मैं उदाहरण दे सकता हूँ कि UPSC ने एक बार पूछा है WHO के बारे में। अपने प्रीलिम्स में UPSC ने तीन स्टेटमेंट दिए हैं, जिसमें उसने WHO के ऑब्जेक्टिव के बारे में पूछ लिया कि निम्न में से कौन सा स्टेटमेंट WHO के ऑब्जेक्टिव को फुलफिल नहीं करता। वहीं MPPSC ने अपनी मुख्य परीक्षा में WHO के ऑब्जेक्टिव लिख नहीं दे दिए। तो आपको समझ में आना चाहिए कि स्तर किस तरीके का है और इसी स्तर पे हम आगे अपनी मेहनत करेंगे। और इसी स्तर को बनाने के लिए हमारी तैयारी मूलतः syllabus, previous year question paper और हमारे तरफ से चलाई जाने वाली आगे जो टेस्ट सीरीज़ हम चलाएंगे उस पर निर्भर करेगी। ठीक है दोस्तों, इतना शायद आपको क्लियर हुआ हुआ होगा। इसी के माध इसी इसी के साथ हमारे टेलीग्राम चैनल और व्हाट्सअप चैनल पर आपको सारे नोट्स, करंट समरी, ठीक है, करंट अफेयर्स और बाकी तमाम ज़रूरत की चीज़ें प्राप्त होती रहेंगी। हमारे टेलीग्राम और व्हाट्सअप चैनल, व्हाट्सअप ग्रुप का जो लिंक है वो कल आपको या तो इस वीडियो के माध्यम से या तो वीडियो के बाद जो लिंक डिस्क्रिप्शन में देते हैं उसके माध्यम से प्राप्त हो जाएगी।
दोस्तों, आपका और हमारा इंटरेक्शन इन तीनों सोर्सेज से बना रहेगा, टेलीग्राम, व्हाट्सएप और यूट्यूब पर। तो कल से हम अपनी क्लास शुरू करेंगे। कल सबसे पहले हम सिलेबस और प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर्स को ठीक तरीके से भापेंगे। और एक बात दोस्तों, हम अपनी तैयारी मूलतः मेंस पर्सपेक्टिव से करेंगे, क्योंकि मेंस की तैयारी पर ही हमारा जो फाइनल सिलेक्शन है वो निर्भर करेगा। और रही बात प्रीलिम्स की, तो मेंस की तैयारी पूर्ण होने तक आपको बाद में सिर्फ फैक्ट्स और स्टैटिक पोर्शन पे ही ध्यान देना होगा, जिसके बारे में हम बाद में बात कर सकते हैं। आप यहाँ देख सकते हैं UPSC, तो UPSC में सबसे पहले हम जाएंगे सिलेबस के ऊपर। सिलेबस के बाद हम समरी कोर्स, जो जैसा कि आप यहाँ देख रहे हैं, समरी कोर्स सिर्फ और सिर्फ आपके फीडबैक के ऊपर निर्भर करेगी। समरी कोर्स से मेरा मतलब है कि अगर आप चाहते हैं किसी बुक की समरी बनाना, जैसे लक्ष्मीकांत की समरी आप चाहते हैं, आप चाहते हैं कि स्पेक्ट्रम की समरी बन जाए, तो ये सब आपको प्राप्त होगा सिर्फ और सिर्फ आप डिमांड करेंगे तभी, उसके अलावा नहीं। उसके बाद आपको हैंड रिटन नोट्स भी मिलते रहेंगे, आप टेलीग्राम और व्हाट्सअप चैनल पे सब आपको प्राप्त होता रहेगा। इन्फोग्राफिक्स मतलब आपको चार्ट, आपको बुलेट, बुलेट फॉर्मेट में, बुलेट फॉर्मेट में आपको नोट्स, ये सब आपको प्राप्त होते रहेंगे। ठीक है दोस्तों। और रही बात MPPSC की, तो MPPSC में जो सबसे ज़्यादा ज़रूरी है वो है एमपी स्पेशल का पार्ट। तो ये एमपी स्पेशल के लिए हम अलग से सारे वीडियो बनाएंगे। बाकी जितनी भी चीज़ें हैं MPPSC मेंस प्लस UPSC का जो कंटेंट है वो हम डीप में एक साथ लेते हुए चलेंगे। ठीक है दोस्तों, आशा करता हूँ आप सभी को ये सब समझ में आया होगा। और कल से जो हम अपनी क्लास है उसको शुरू करेंगे। और जैसा मैं इन्फोग्राफिक्स की बात कर रहा था, तो इन्फोग्राफिक्स से मतलब मेरा ये था, जैसे कि यहाँ एक आपको एक टॉपिक दे दिया इम्पीचमेंट ऑफ जज, मतलब महाभियोग, तो उसके बारे में पूरा डिस्क्रिप्टिव ना लिखते हुए हम सिर्फ बुलेट पॉइंट्स में हेडिंग लिखेंगे, वो वो पॉइंट लिखेंगे जो जो हमको, जिसके बारे में हमको डिस्कस करना है। बस इस, इसी, इन्हीं पाँच सात हेडिंग के ऊपर हम अपने पूरा लेक्चर कंट्रीब्यूट करेंगे। फिर चाहे वो लेक्चर आधे घंटे का हो, चालीस मिनट का हो, एक घंटे का हो, पूरा डिस्कशन आपसे चैनल के माध्यम से किया जाएगा, मगर नोट्स जो भी हैं वो डिस्क्रिप्टिव आपको सिर्फ और सिर्फ टेलीग्राम और व्हाट्सएप पे मिलते रहेंगे। इतना ही दोस्तों, कल से हम शुरू करते हैं। धन्यवाद।